किसकी गलतियाँ अननोटिस्ड जा रही हैं? जी हाँ, घर में एक Task होता है जो आज आपको दिखाया जाएगा, वो मैं आपको बताता हूँ किसने किसका नाम लिया और रीजन क्या दिया। लव कटारिया है वो नेजी का नाम लेते हैं, मतलब इसमें गलतियाँ बतानी है और गलतियाँ वो अननोटिस की जा रही है कि भैया उसको इग्नोर किया जा रहा है। तो यहाँ पर लव कटारिया बोलते हैं कि सेफ गेम खेल रहा है। तो लव कटारिया बोलते हैं नेजी को कि ये बंदा सेफ गेम खेल रहा है, हाँ ये मतलब कि आ, ऐसा लग रहा है सबके साथ बना के रख रहा है बढ़िया से, ठीक है, लेकिन उसी के सहारे वो सेफ गेम खेल रहा है कि भैया कोई उसको नॉमिनेशन में नहीं डाल रहा है। क्यों? क्योंकि सबके साथ ये दोस्ती लेके चल रहा है और अंदर इसका दिमाग चल रहा है कि भैया सेफ खेल रहा है, किसी के साथ दुश्मनी नहीं करनी है। तो ये है लव कटारिया नेजी का नाम लेता है। सना मकबूल नाम लेती है रणवीर का और बोलती है डिसरिस्पेक्ट खुद करते हैं, मुद्दा बनाते हैं। आपको पता है उस दिन जो फॉलोअर वाला Task हुआ था उसमें दोनों ने ही एक दूसरे को बोला था। उसने बोला था मेंढक वाली आंखें, भैया रणवीर में भी जवाब में बहुत कुछ बोला था। तो ऐसे में सना मकबूल बोलती है कि भैया खुद भी डिसरिस्पेक्ट करते हैं और ऐसे में बाद में मुद्दे बनाते हैं कि भैया उम्र का लिहाज नहीं किया, मेरी डिसरिस्पेक्ट की, मुझे ये बोला, मुझे वो बोला। तो ये है सना मकबूल रणवीर को बोलती है। इसके साथ गाइस सेकंड Elimination नहीं हुआ था, ठीक है, आज सेकंड Elimination भी हो सकता है। अगर होता है तो सबसे पहले नाम है मैं Instagram पे बताऊंगा, काफ़ी लोगों ने मुझे फॉलो कर लिया है। और अब दूसरा अगर Elimination होता है तो सबसे पहले आपको Instagram पे पता लग जाएगा। ये रहा हमारा Instagram, फॉलो कर लेना है, कर लो, क्योंकि वहाँ पर विनर की अपडेट भी मैं आपको बताऊंगा कि कौन विनर बनता हुआ दिख रहा है। तो आ जाइए जल्दी से, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। अरमान है वो लेते हैं भैया सना मकबूल का नाम और बोलते हैं विटनेस से मैनिपुलेटिंग। तो अरमान है वो सना मकबूल के पीछे पड़े हुए हैं, उनको लगता है कि ये लड़की कहीं ना कहीं सेफ खेल रही है, ये लड़की मतलब कि बड़ा ही माइंड यूज़ करके चल रही है, हमारे बारे में गलत बोलती रहती है, वो वो चाहती नहीं कि हम कुछ बने या हमें कोई पावर मिले। तो वो काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर सना मकबूल के पीछे पड़े रहते हैं। अदनान नाम लेते हैं अरमान का और बोलते हैं अबाउट टू फेस्ड, कि इसके दो आ, कहीं ना कहीं चेहरे हैं। एक चेहरा ये कि भैया सबके साथ अच्छे से मिलके रहते हैं, दूसरा चेहरा ये है कि अच्छे से मिलकर पीछे से बुराइयां करते हैं। तो दो चेहरे वाला आदमी है, यहाँ पर क्या वहाँ पर क्या, ठीक है, डबल ढोलकी आप कह सकते हैं। तो टू फेस्ड ये है अदनान अरमान को देते हैं। इसके बाद साई केतन है वो विशाल का नाम बोलते हैं, बोलते हैं इन गलत कंपनी, कि भैया ये बंदा गलत कंपनी में बैठा है, बंदा अच्छा है लेकिन कटारिया, देखो कटारिया के साथ उसकी लड़ाई हुई इसलिए बोल रहा है कि ये गलत कंपनी में बैठा है क्योंकि कटारिया अच्छा नहीं है, सना मकबूल अच्छी नहीं है, ठीक है, बाकी लोग हैं वो अच्छे नहीं है, जिसके चलते वो गलत कंपनी में है। दीपक नाम लेते हैं, देखो दीपक का Elimination होने से पहले का ये Task है, ठीक है, Elimination लास्ट में होता है ना, जब शो खत्म होने वाला होता है, शूटिंग खत्म होने वाली होती है एपिसोड, उस टाइम होता है। तो दीपक को, दीपक उससे पहले ही ये होता है Task. दीपक नाम लेते हैं रणवीर का और बोलते हैं नॉमिनेटिंग हिम, भाई साहब रीज़न देते हैं। उस टाइम पे बुरा नहीं लगा था दीपक को, लगा होगा लेकिन वो जता नहीं रहे थे। और गाइस ये दीपक पर मतलब कि आप क्या कह सकते हैं कि उन्होंने उनको दिया कि भैया तुम जीत गए हो, तुमने अच्छा खेला है, और भैया उसने उसको ही नॉमिनेट कर दिया रणवीर ने, और ये चीज़ उनके दिल पे लगी है। अगर वो डिसीजन वो शिवानी पर लेते तो शिवानी शायद ही उनका नाम लेती। तो वो ये चीज़ है, वो अपनी गलती है वो मान रहे हैं। विशाल नेम अरमान मक्खन लगाता है, विशाल अरमान का नाम लेता है और बोलता है कि भैया ये मक्खन लगाता है, ठीक है, मक्खन लगाकर अपनी तरफ कर लेता है सबको, और भैया उसको ही <laughs> खड्डे में डाल देता है, उसको ही धक्का दे देता है, इस तरह का वो बोलते नजर आते हैं। रणवीर विशाल का नाम लेते हैं और आपको पता है रीज़न तो सबके सेम ही है, एक ग्रुप उस ग्रुप को बोलेगा, दूसरा ग्रुप उस ग्रुप को बोलेगा, तो ये चीज़ें होती है। नेजी नाम लेते हैं शिवानी का और बोलते हैं डिसरिस्पेक्ट करती है, इनका भैया पूरा सीजन चलेगा। नेजी अभी तक बोलता आ रहा है कि शिवानी डिसरिस्पेक्ट करती है, डिसरिस्पेक्ट करती है, और भैया वो अभी भी बोलता नजर आता है। शिवानी नाम नेजी का <laughs> शिवानी नेजी का ले लेती है, बोलती है किचन में हाइजीन नहीं रखते हैं, कि भैया किचन में खाना तो बनाते हैं लेकिन सफाई नहीं रखते हैं, तो हमें चिढ़ मचती है कि भैया ये कैसे इतना गंदे तरीके से खाना बनाता है। तो शिवानी है वो नेजी को बोलती है। सना सुल्तान नाम लेती है दीपक का और बोलती है बायस्ड। तो यहाँ पर शायद उनको गुस्सा लगा होगा कि जिस तरह से वो डिसीजन गलत लिया वो वाला, या फिर कोई और रीज़न हो सकता है, बोलती है कि ये बायस है। अब क्या उनको बोलना भैया, वो तो जा ही रहे हैं। कृतिका नाम लेती है नेजी का, बोलती है डबल स्टैंडर्ड। कृतिका है वो नेजी का नाम लेती है और बोलती है डबल स्टैंडर्ड है बंदा, क्योंकि देखो कृतिका को भी नेजी ने नॉमिनेट किया था, ठीक है, बाद में बंदा जाकर सॉरी भी बोलता है चाय पानी के लिए, खाने पीने के लिए, है ना, तो वो बोलती है ये बंदा डबल स्टैंडर्ड है। तो ये Task होता है जिसका नाम है किसकी मिस्टेक यानी किसकी गलतियां अननोटिस्ड जा रही हैं। तो ये गलतियां हैं गिनवाई गई हैं और ये आज टेलीकास्ट होगा। दीपक चौरसिया बाहर चले गए हैं, तो सेकंड Elimination पे जो भी अपडेट रहेगी मैं आपको जरूर बताऊंगा, तो फॉलो कर लेना, इसके साथ गाइस Subscribe कर लेना। मिलते कुछ ही देर में।